डॉक्टर मेहुलबर्ट वंस अगें, कोवीड के बाद बाल गिरने की जो कम्प्लेंड है वो आजकल काफी कॉमन हो गई है, मेरे काफी पेशेंट है जो ये कम्प्लेंड कर रहे है, हैर फॉल, एक्सेसिव हैर फॉल, कोवीड के रिकवरी के बाद, ज्यादा तर केस में वो त तीन से चार महने तक पॉवीड के बाद रहता है, और उसमें पेशेंट कई बार स्ट्रेस हो जाते हैं, टेंशन में आ जाते हैं, कि सर मेरे काफी बाल गिर रहे हैं, और एक्सपेक्ट करते हैं, कि मैं कुछ मेडिसिन या कुछ दवाई लगाने के लिए उनको दूँ, ऐसे नाम है कॉर्टिजॉल, और सिर्फ कॉवीड में ही नहीं, कोई भी दूसरी बिमारी जैसे टाइफॉइड है, या हाई फीवर, जॉन्डिस वगेरा, ये सभी बिमारी में जहां पे फिजिकल स्ट्रेस बाड़ी में बढ़ जाता है, ऐसे समय पे कॉर्टिजॉल का लेवल ब कॉर्टिजॉल को या डिएच्टी को आप कम नहीं कर सकते, तो एग्जेकली इसे हमें ठीक कैसे करना है, ये हैरफॉल एग्जेकली है क्या, इस हैरफॉल को हम बोलते हैं टेलोजन एफ्लूवियम, ये एक टेंपररी कंडिशन है, याद रहे, टेंपररी, आपको मैं रिया कवरी पीरियड पढ़ता है, वैसे वैसे जो गिरे हुए बाल है, वो अपने आप, ऑटोमेटिक जल्दी वापस आ जाते हैं, कुछ पेशेंट्स में वो 6 से 8-9 महीने तक लग सकते हैं, लेकिन ये पीरियड में कई पेशेंट्स डर जाते हैं कि मेरे बाल गिर रहे हैं, गंजा हो जाओंगा या में गंजी हो जाओंगी, ऐसा नहीं होगा, अपकोर्स stress के बाद, कुविट के stress के बाद, बाल पतले हो सकते हैं, ज़्यादा मातरा में गिर सकते हैं, लेकिन बाल्डनेस इससे नहीं आएगी, तो exactly इसे ठीक कैसे कहिया जा सकता है, जो कारण है, उस ही हमें दूर करना है, मतलब stress को दूर करना है, सो कुविट के बाद की जो recovery का period है, उसमें anti-stress activity जैसे meditation है, योगा है, relaxation है, ये सभी करना ज़रूरी है, at the same time जो आपका nutrition है, उस पे ध्यान देना है, खाना जो food है, ज़्यादा तर आपके बाल के लिए जो food काम में आता है, व बाल वो रोज आपके खाने में होना ज़रूरी है, fresh, seasonal fruits और vegetables, ये सब चीज nutrition आपका अच्छा करेंगे और जिससे आपके बाल को अच्छा nutrition मिलेगा और बाल जल्दी grow होंगे, आपको ध्यान रखना है कि जो color वाली चीज खाने की है, junk food है, या western food है, ये सब चीज avoid करना है, चीज और butter ये भी avoid करना है, बाल को massage कर सकते हैं लेकिन excessive massage नहीं करना है, जो भी regular oil आप यूज कर रहे हो, वो आप यूज करके अपने बाल को हफते में 2 या 3 बार oil massage कर सकते हो, लेकिन mild massage, excessive massage नहीं करना है, जो shampoo आप यूज कर रहे हो, वो mild shampoo यूज करना है, वो सके तो baby shampoo भी आप यूज़ कर सकते हैं ध्यान रहे कि जितने chemical हमारे बाल को या skin को कम लगेंगे उतना जल्दी recovery हो जाएगी क्या नहीं करना है या क्या नहीं असर करता है recovery में वो है अलग-अलग तरीके के multi-vitamin tablets या कोई क्रीम या लोशन जो आप शायद medical से ले लो या कोई डॉक्टर के पास से ले लो कोई ऐसा scientific proof नहीं है कि कोई particular दवाई आपके बाल को वापस उगाने के लिए help करेगी सो इन सब जंजट में मत पढ़िये ऐसी कोई medicine मलं नहीं है जो as a doctor में आपको दे दू और आपके बाल उगना शुरू हो जाएंगे इसके पीछे का कारण stress है और इसका treatment भी anti-stress activity और anti-stress food यही है कोई medicine नहीं है कई बार आपने सुना रहेगा aloe vera या onion का juice या अंडे क्या-क्या अलग-अलग तरीके के options आपको social media पे मिल जाएंगे बाल उगाने के लिए लेकिन यह सब चीज scientifically proven नहीं है और एक चीज़ कहना चाहूंगा कि जो saloon में chemical treatment, hair straightening treatment या ऐसी कोई भी harsh treatment COVID के recovery के बाद आप बाल पे मत किजिएगा क्योंकि बाल already weak है और ऐसी कोई भी chemical treatment, hair straightening वगेरा से बाल और गिर सकते हैं तो यही message सभी को के जो hair fall है वो काफी common है, male, female किसी को भी हो सकता है, specially COVID के stress के बाद लेकिन वो ज़्यादा तर case में temporary है अगर आपको लगता है कि excessive hair loss हो रहा है या baldness, bald patch, मतलब एक part में ही बाल सब गिर गए है और skin दिख रही है तो ऐसे case में आपको skin specialist को दिखा के या hair specialist को दिखा के कुछ particular treatment ले सकते हो लेकिन वो reserved है सिर्फ extreme case में जहाँ पे continuous hair fall 6-8 महिने के बाद भी हो रहा है मेरे जो पिछले साल के जो patient थे जो कोविट से recover हो चुके है उनका experience भी यही है जो आके मुझे बता रहा है कि जो शुरुआत में जब कोविट हुआ था उसके बाद उनके बाल गिर गए थे लेकिन आप 6-8 महिने के बाद उनके जो बाल है वापस पहले जैसे नॉर्मल हो ग अच्छा hair care उसमें काफी हो जाएगा और 3-6 महिने में आपके बाल जो गिरे हुए है वो वापस recover हो जाएंगे कोई treatment की जरूरत नहीं है कोई hair cream की जरूरत नहीं है कोई oral multivitamin tablets की भी जरूरत नहीं है ज्यादा तर case में natural methods ही आपको काम आएंगे